नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के लाइव सेशन में। और इस वक्त आप हमारे साथ जुड़े हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर जो कि है NCERT OFFICIAL। इसके साथ ही आप हमें देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 10 पर। अपने आज के इस लाइव सेशन में हम जिस सब्जेक्ट पर बात करने वाले हैं वो है सोशल साइंस, जिसमें हम बात करेंगे ज्योग्राफी के बारे में। आज जो हमारा चैप्टर है वो है Agriculture, जिसके दो पार्ट, अ, के बारे में जो है वो हम जानकारी ले चुके हैं। ये आज उसका थर्ड सेशन रहेगा और हम उम्मीद करेंगे कि हमारे आज के सेशन से आप सभी को ज़रूर अच्छी जानकारियाँ मिलेंगी। हमारा आज का ये जो सेशन है, अगर इसके साथ आप जुड़ना चाहते हैं तो हमारा फ़ोन नंबर जो है वो आप नोट कर सकते हैं, जो कि है double eight double zero double four zero double five nine. और इसके साथ ही जो हमारा ईमेल आईडी है वो भी आप लिख सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है D T H dot class ten at C I T dot N I C dot I N. आइए स्वागत करते हैं हमारे साथ स्टूडियो में हमारे जो एक्सपर्ट मौजूद हैं उनका। आज हमारे साथ ये चैप्टर को पढ़ाने के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर बीरबल लूनीवाल जी। तो डॉक्टर बीरबल, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे आज के कार्यक्रम में। तो आइए आज के कार्यक्रम की जो है वो शुरुआत करते हैं डॉक्टर बीरबल, और, अ, जानने समझने की कोशिश करते हैं कि ये जो हमारा चैप्टर है आज का Agriculture, इसके Part 3 में हम क्या आज पढ़ने वाले हैं, अब तक हमने क्या पढ़ा और आज हम किन विषयों पर चर्चा करेंगे।
जी। जी। देखिए, कक्षा 10 का जो प-, चैप्टर नंबर 4 है Agriculture, उसके दो सेशन हम लोग पहले देख चुके हैं। अ, पहले सेशन में हम लोगों ने देखा था कि Agriculture का इम्पोर्टेंस क्या है, कि Agriculture हमारे देश में जो टू बाई थ्री यानी कि से लगभग सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा जो लोग हैं वो Agriculture में इन्वॉल्व हैं और उनका जो मेन जो एम्प्लॉयमेंट है वो Agriculture से है।
जी।
बहुत सारी क्रॉप हैं, उनसे, अ, अ, जो रॉ मटेरियल है वो हमारी इंडस्ट्रीज को काम आता है और इस तरह से हमारे देश में ब-, बड़ी संख्या में जो लोग हैं वो कृषि या उससे जो स-, अ, संलग्न जो गतिविधियाँ हैं उसमें इन्वॉल्व हैं। तो पहले प-, फर्स्ट, अ, सेशन में हमने देखा कि, अ, जो कृषि के जो टाइप हैं वो डिफरेंट टाइप हमने देखे, जिसमें प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture जिसको आदिम जीवन निर्वाह कृषि, और, अ, दूसरी प्रिमिटिव सबसिस्टेंस Agriculture के बाद में जो इंटेंसिव सबसिस्टेंस Agriculture जिसको गहन निर्वाह खेती, और तीसरी है कमर्शियल Agriculture जिसको हम लोग वाणिज्यिक कृषि बोलते हैं। तो ये हमने फर्स्ट सेशन में देखा था। इसके साथ ही हमने फर्स्ट सेशन में, अ, जो क्रॉप हैं, अ, कृषि की जो क्रॉप हैं वो हमने त-, जो पैटर्न होता है Agriculture का जो पैटर्न है वो हमने देखा, जिसमें हमने रबी, खरीफ और जो जायद है वो क्रॉप के बारे में देखा। जो त-, सेकंड सेशन था उसमें हम लोग, अ, जो मेजर क्रॉप्स हैं, जो मेजर क्रॉप उनमें हमने वीट, राइस, मेज, अ, इसके अलावा जो पेय हैं जैसे चाय है, कॉफ़ी है, इनके बारे में हम सेकेंड सेशन में देख चुके हैं। आज हम लोग Agriculture का जो इस चैप्टर का जो लास्ट पार्ट है वो Part 3 में हम लोग जो नॉन फूड क्रॉप हैं या जो फाइबर क्रॉप हैं ये, और इसके साथ ही जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो इंस्टीट्यूशनल या जो टेक्नोलॉजिकल जो सपोर्ट जो Agriculture के लिए किसानों को जो दिया गया है उसके बारे में हम लोग आज डिस्कशन करेंगे।
जी बिल्कुल। तो जैसे कि आपने बताया कि आज हम बात करने वाले हैं नॉन फूड क्रॉप्स के बारे में। तो हमारे नॉन फूड क्रॉप्स कौन-कौन से हैं और हमारे देश में इनको कहाँ-कहाँ जो है वो उगाया जाता है, कहाँ-कहाँ इनकी खेती जो है वो की जाती है। और इसके साथ ही डॉक्टर बीरबल, मैं ये भी जानना चाहूँगी, क्योंकि हमारे आज के जो सेशन है वो क्लास 10 के बच्चों के लिए है। कुछ बच्चे कृषि के क्षेत्र में जो है वो अपना इंटरेस्ट भी दिखाते हैं और क्या पता वो आगे जाके इस क्षेत्र में कुछ और भी काम करना चाहें, अपना स्टैंडअप स्टार्टअप जो है वो शुरू करना चाहें। तो क्या आप ये बताना चाहेंगे कि कृषि के अंदर जो है आज जो नॉन फूड क्रॉप्स के बारे में हम जो बात करने वाले हैं वो कौन-कौन सी हैं और ख़ास तौर से हमारे देश में इन्हें कहाँ-कहाँ उगाया जा सकता है?
जी देखिए, जो नॉन फूड क्रॉप्स हैं, नॉन फूड क्रॉप है उसमें पहली जो क्रॉप हम देखते हैं वो है रबड़। रबड़ जो है एक नॉन फूड क्रॉप है। रबड़ जो जनरली हमारे देश के अंदर जो है ज़्यादातर जो साउथ वाला पार्ट है वहाँ पर पैदा होती है। ये जो प्लांट है वो एक तरह से ये इक्वेटोरियल क्रॉप है, यानी कि उष्णकटिबंधीय जो क्रॉप होती है, और इसमें जनरली जो है जो बारिश है या जो रेनफॉल है उसकी और ज़्यादा ज़रूरत होती है और तापमान भी इसके अंदर ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो इसलिए ये जो Agriculture है ज़्यादातर जो इक्वेटोरियल जो एरियाज हैं, जो भूमध्य रेखीय जो प्रदेश हैं, वहाँ पर जहाँ पर ज़्यादा बारिश की रहती है या जहाँ पर तापमान थोड़ा ऊंचा रहता है या जहाँ पर थोड़ी मॉइस्चर वाली क्लाइमेट रहती है, वहाँ पर रबड़ का उत्पादन होता है। तो इसके लिए कौन कौन सी क्लाइमेटिक या ज्योग्राफिकल कंडीशन की ज़रूरत होती है उसमें देखिए, इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट है मॉइस्ट और ह्यूमिड क्लाइमेट, यानी कि इस जिस एरिया में रबड़ का हमको उत्पादन करना है या जहाँ पर यह क्रॉप पैदा होती है वहाँ पर मॉइस्ट और ह्यूमिड क्लाइमेट होना चाहिए। और जो रेनफॉल है मोर देन 200 सेंटीमीटर, यानी कि 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश वाला जो एरिया है वहाँ ये क्रॉप बहुत बेहतर और अच्छी होती है। और साथ में इसमें जो टेम्परेचर है, इसके लिए जो टेम्परेचर की ज़रूरत होती है वो मोर देन 25 डिग्री सेंटीग्रेड। तो तीन चीज़ हैं यहाँ पर, मॉइस्ट और ह्यूमिड क्लाइमेट होना चाहिए, दूसरा मोर देन 200 सेंटीमीटर के लगभग जो बारिश है, जो रेनफॉल है वो होना चाहिए, और तीसरा है तापमान जो कि मोर देन 25 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा होना चाहिए। तो रबड़ के लिए ये क्लाइमेटिक कंडीशन है। ये जनरली उष्णकटिबंधीय पौधा है और पेड़ है, और यहाँ पर जनरली ये जो इक्वेटोरियल एरिया है वहाँ होता है, लेकिन कभी-कभी जो कुछ कंडीशंस के साथ में ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल जो एरियाज हैं, उपोष्ण कटिबंध है या उन एरिया में भी ये पैदा की जाती है। रबड़ है वो एक तरह से हमारे यहाँ पर देश में जो है या वर्ल्ड लेवल पे इसकी बहुत मांग है, क्योंकि आज रबड़ का जो है उसका जो यूज है, जैसे डिफरेंट टाइप में, जैसे आपकी एक्टिविटी भी इसमें दी हुई है कि आप एक लिस्ट बनाइए कि रबड़ से हम लोग क्या-क्या चीज़ें बना सकते हैं। तो देखिए सबसे बड़ा यूज इसका, जैसे हम गाड़ी जो है, कार हैं, बसेज हैं, ट्रक हैं, या जो अपनी मोटरसाइकिल है, साइकिल है, उनके जो टायर बनते हैं, टायर और ट्यूब हैं, वो जनरली रबड़ से ही बनते हैं।
हम्म।
तो ये एक तरह से आ, हमारा एक जो बेसिक जो परिवहन है उसमें रबड़ का जो इंडस्ट्री है, जो इसका रॉ मटेरियल है, रबड़ जो बनता है वो उसमें काम आता है। <clears throat> तो एक चीज़ हो गई कि रबड़ का एक तो डिफरेंट जो व्हीकल्स हैं उनमें ट्यूब वगैरह बनाने में, दूसरा जैसे बहुत सारी की जो विंडोज होती हैं, जो ग्लास को जो सेट करने के लिए जो हमारी जो बिल्डिंग्स के अंदर है या कोई एरोप्लेन है, उनमें भी जो एक तरह से विंडो इनके चारों तरफ जो लगाया जाता है वो रबड़ का ही यूज किया जाता है। तो रबड़ का काफ़ी यूज है हमारे यहाँ पर। साथ ही बहुत सारी की जो जैसे स्लीपर्स जो बनती हैं, शूज कई बार जो हैं रबड़ के, ये भी बनाए जाते हैं। तो इसका जो मांग है वर्ल्ड के अंदर जो मांग है इसकी काफ़ी बड़ी है। और वर्ल्ड लेवल पे अगर इसका देखें, सबसे बड़ा उत्पादन जो है <clears throat> साउथ ईस्ट एशिया जो है, वहाँ पर जैसे थाईलैंड है, मलेशिया है, इंडोनेशिया है, वो इसके बड़े उत्पादक एरिया हैं। जबकि भारत में जो है, हमारे देश में जो इसके बड़े उत्पादक हैं वो केरला है, तमिलनाडु है, कर्नाटका है, आंध्र प्रदेश सॉरी अंडमान और निकोबार आइलैंड, और इसके अलावा जो मेघालय नॉर्थ ईस्ट स्टेट में जो मेघालय गारो खासी हिल है, मिजोरम या अरुणाचल प्रदेश का कुछ पार्ट है, वहाँ पर भी इस तरह की जो ये रबड़ है वो उगाया जाता है।
अंडमान निकोबार।
तो ज़्यादातर ये क्योंकि नॉर्थ ईस्ट स्टेट है या साउथ में हमारे यहाँ पर है, बारिश अच्छी होती है, जो वहाँ पर एक तरह से ये प्लांट काफ़ी उगाया जाता है। तो इस प्लांट में जो रबड़ है उसमें एक हम लोगों को एक इसके लिए जो लेबर है वो बहुत ही इसमें कट लगाने और उसका दूध कलेक्ट करने के लिए हमको सस्ता श्रमिक भी की ज़रूरत होती है। तो ये एक तरह से नॉन फूड क्रॉप है। दूसरी क्रॉप अगर बात करें हम लोग इसी में, अगर दूसरी फाइबर क्रॉप, फाइबर क्रॉप में चार क्रॉप हमारे देश में जनरली यहाँ पर हमारे सिलेबस में जो दी हुई हैं, जैसे कॉटन है, जूट है, हेम्प है और नेचुरल सिल्क, चार क्रॉप हैं वो उगाई जाती हैं हमारे देश में। और इनमें से जो तीन क्रॉप हैं, जैसे कॉटन है, जूट है या हेम्प है जिसको सन बोलते हैं, ये जो है सोइल के अंदर होती हैं, जबकि एक जो सिल्क है वो जनरली एक तरह से जो पेड़ होते हैं उनके ऊपर जो स्पेशली जो शहतूत के पेड़ होते हैं वहाँ पर इसका कोकोन्स जो होती हैं उनके ऊपर सिल्क वॉर्म जो होते हैं, सिल्क वर्म होते हैं, उनके द्वारा उत्पादन होता है। तो हम यहाँ पर एक एक का देखें, जैसे पहले हम सिल्क का देखें, हमारे देश में जो सिल्क है वो कहाँ, जो शहतूत के पेड़ हैं, स्पेशली जो झारखंड वाला एरिया है, बिहार का जो एरिया है, वहाँ पर इस तरह के जो सिल्क वर्म जो है वो मलबरी के पेड़ या शहतूत के जो पेड़ होते हैं उनके ऊपर इन बहुत सारे जो ये हैं कीड़े हैं वो जो पत्तियाँ होती हैं उनको एक तरह से खा करके उन, उनके द्वारा इस तरह से एक जो रेशम है उसको उत्पादन किया जाता है वहाँ पर। ये जो है इस इस जो Agriculture है, ये जो Agriculture है इसको हम सेरीकल्चर बोलते हैं। जो रेशम का उत्पादन है उसको हम लोग सेरीकल्चर बोलते हैं। कई बार आप लोगों के एग्जाम में भी आता है सेरीकल्चर क्या है, तो हम लोग सेरीकल्चर एक तरह से जो सिल्क वर्म है उसके द्वारा जो रेशम का उत्पादन किया जाता है, तो रेशम का उत्पादन से जो संबंधित Agriculture है उसको हम लोग सेरीकल्चर बोलते हैं। तो यहाँ पर चार कॉटन, जूट, हेम्प और रेशम, तो रेशम का यह है। और दूसरा आता है कॉटन। कॉटन जो है ये एक तरह से ये सारी चारों हैं वो फाइबर क्रॉप हैं, इनको जो रेशे वाली क्रॉप है उसमें शामिल किया गया है। तो दूसरा आता है कॉटन। <clears throat> कॉटन है वो हमारा देश में जो है, वर्ल्ड में जो हमारा देश है वो सेकंड मोस्ट जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर जो कंट्री है उनमें हमारा नाम है। तो पहला चाइना है और चाइना के बाद में जो दूसरा नंबर आता है कॉटन का जो प्रोडक्शन में वो भारत है। भारत जो है यहाँ पर एक तरह से भारत में जो साउथ वाला एरिया है या जो पर एक तरह से ब्लैक सोइल वाला जो एरिया है वो इसका एक बड़ा उत्पादक एरिया है। इसका जो उत्पादन है स्पेशली जो गुजरात वाला है, महाराष्ट्र वाला जो एरिया है या आंध्र प्रदेश है, कर्नाटका है, साउथ राजस्थान वाला एरिया है, तो वहाँ पर ये जो क्रॉप है बड़ी मात्रा में जो है उसका उत्पादन किया जाता है। इसके लिए क्या क्लाइमेटिक कंडीशन होनी चाहिए कॉटन को करने के लिए? हम जैसे इसमें भी ये भी एक तरह से उष्णकटिबंधीय पौधा है और ये जो पौधा है वो इसकी जो उत्पत्ति है वो भारत से ही है। और इसके लिए क्या-क्या होना चाहिए कि हाई टेम्परेचर, कि तापमान जो है वो ऊंचा होना चाहिए, लाइट रेनफॉल, जो रेनफॉल है वो थोड़ी जो मीडियम है वो ही इसके लिए होती है। 210 दिन यानी कि 210 डेज है वो फ्रस्ट फ्री डेज होने चाहिए, यानी कि कोई भी पाला रहित होना चाहिए, पाला नहीं पड़ना चाहिए। और bright sunshine for its growth, कि जो सन है वो बिल्कुल साफ आसमान होना चाहिए। तो ये इसके लिए क्लाइमेटिक कंडीशन है। क्या-क्या होना चाहिए? पहले high temperature, light rainfall, 210 days frost free, यानी कि जो पाला रहित है वो 210 दिन इसमें ज़रूरत होती है, और ब्राइट सनशाइन, साफ आसमान होना चाहिए इसकी ग्रोथ के लिए। ये जो क्लाइमेटिक कंडीशन है या ज्योग्राफिकल कंडीशन है ये इसके लिए आइडियल कंडीशन होती है। ये खरीफ की क्रॉप है। इसको हम लोग जो हमने पहले देखा था कि रबी, खरीफ और जायद की जो क्रॉप में हमने डिवाइड किया था, तो यहाँ पर कॉटन है वो एक खरीफ का क्रॉप है। तो खरीफ का क्रॉप जनरली कब उगाया जाता है ये आपको बताया था कि जो जून या जुलाई का जो अभी जो टाइम चल रहा है, जून से स्टार्ट होकर के जून जुलाई अगस्त तक का जो सितंबर 15 तक का जो टाइम है वो एक तरह से इस क्रॉप के लिए अच्छा होता है। तो ज़्यादातर हाई टेम्परेचर वाली जो एरिया है, कम बारिश इसके लिए ज़रूरत होती है, ब्राइट सनशाइन की ज़रूरत होती है, तो उसमें ये क्रॉप है वो अच्छी उगाई जाती है। इसका जो मेजर एरियाज हैं भारत में इसका जो बड़े उत्पादक राज्य हैं उनमें देखिए कौन कौन से स्टेट हैं। महाराष्ट्र है सबसे बड़ा उत्पादक है, गुजरात गुजरात महाराष्ट्र है इसके बड़े उत्पादक के एरिया में आते हैं। इसके अलावा जो मध्य प्रदेश है, कर्नाटका है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, तमिलनाडु है, पंजाब हरियाणा वाला जो इरिगेशन अभी जो केनाल वाला एरिया है वहाँ पर ये क्रॉप की जाती है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश का जो वेस्टर्न पार्ट है वहाँ पर भी ये क्रॉप की जाती है। तो हमारे देश का जो एक तरह से स्पेशली जो इसके लिए जो काली जो सोयल है, जो ब्लैक सोयल है, स्पेशली जो गुजरात और जो मध्य प्रदेश वाला एरिया है उसमें काली सोयल होती है और वो इसके लिए बेस्ट मानी जाती है। अच्छी जो सोयल है वो कपास के लिए जो है ब्लैक सोयल होती है, तो उस एरिया में ये ज़्यादा अच्छे से उत्पादन इसका होता है। तो ये है कॉटन का। कॉटन के बाद में आता है जूट। जूट जो है ये तीसरा एक तरह से फाइबर क्रॉप है। इसको गोल्डन फाइबर के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि जो गोल्डन फाइबर के नाम से जूट को जाना जाता है। जूट जो है कहाँ पर उगाई जा सकती है? जहाँ वेल ड्रेन्ड फर्टाइल सोइल हो। स्पेशली जो सोइल जो नदी वाला एरिया है, जो रिवर वाला एरिया है, वहाँ पर एक तरह से जूट का क्रॉप की जो उत्पादन वहाँ पर ज़्यादा होता है। जैसे हमारे देश में जो हुगली रिवर है, ब्रह्मपुत्र का रिवर है, गंगा का जो रिवर है, जहाँ डेल्टा वाला जो एरिया होता है, जो डेल्टा वाला जो एरिया होता है, या फिर कृष्णा और कावेरी जो रिवर का जो डेल्टा वाला एरिया है, उस एरिया में जूट का जो उत्पादन है वो होता है। और इसके लिए वेल ड्रेन फर्टाइल सोइल की ज़रूरत होती है। और जहाँ पर फ्लड का जो प्लेन होता है, जहाँ पर एक तरह से जो न्यू सोइल आती है, फ्लड के द्वारा जो न्यू सोइल आती है, उस एरिया में इसका उत्पादन बहुत अच्छे से होता है, क्योंकि वहाँ पर हर साल जो है नई सोइल जो है वो खादर जिसको हम बोलते हैं, खादर जो सोइल है वो एक तरह से वहाँ पर फैला दी जाती है, इसको खादर बोलते हैं। तो एवरी ईयर जो फ्लड वाला एरिया जहाँ पर नई सोइल होती है वहाँ पर उस एरिया में जो है इस जूट का जो उत्पादन है वो किया जाता है। तो हमारे देश के अंदर जो है, हाँ, इसके लिए जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं, पहले इसकी जो क्लाइमेटिक कंडीशन है इसके लिए भी जो है ये भी एक तरह से उष्णकटिबंधीय पौधा है और इसके लिए हाई टेम्परेचर की ज़रूरत होती है। और पूरे समय में इसमें जो थोड़ी सी एक तरह से वही इसमें जो मॉइस्चर या थोड़ा सा जो रेनफॉल या वाटर की जो है थोड़ी सी इसमें ज़्यादा ज़रूरत होती है। ये जो है मेजर एरियाज कौन कौन से हैं इसके अंदर, देखिए हमारे देश में सबसे ज़्यादा जो बड़ा उत्पादक है वो पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल है, वो जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है। इसके अलावा जो बिहार है, असम है, उड़ीसा है और मेघालय जो है वो जूट के अन्य बड़े प्रोडक्शन वाले स्टेट हैं। तो जैसे मैंने अभी बताया कि जो रिवर वाला जो एरिया होता है, जो डेल्टा वाला जो एरिया है, जो हमारे देश में ब्रह्मपुत्र रिवर, गंगा रिवर या जो बंगाल में जो हुगली रिवर है, कृष्णा गोदावरी का जो डेल्टा वाला एरिया है, उस एरिया में जहाँ रिवर जो नई सोइल लेके आती है उस एरिया में इसका उत्पादन किया जाता है। तो इसका जो यूज है बच्चे, अभी जो बच्चे इसका जो यूज है, जूट का जो यूज है अभी काफ़ी इसकी जो इको फ्रेंडली जो मटेरियल जो प्लास्टिक पे जैसे बहुत सारे क्या एनवायरमेंटल इश्यूज जो वर्ल्ड लेवल पे आ रहे हैं कि एनवायरनमेंट का जो इशू है उसमें प्लास्टिक को बैन करके हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो इको फ्रेंडली जो मटेरियल है उसको हम लोग यूज करते हैं। तो वहाँ पर जूट जो है वो एक तरह से इको फ्रेंडली है और ये एक तरह से इसका जो जो फ्यूचर है वो ब्राइट है। इस जो क्रॉप है, इस क्रॉप का जो फ्यूचर है बहुत ही ब्राइट है। कई बार बच्चे आप लोगों के इस तरह के क्वेश्चन भी आ जाते हैं कि जूट का जो प्रोडक्शन है, जो जूट क्रॉप है, उसका जो भविष्य है वो बहुत ही उज्जवल है, उसका कैसे, क्यों है इसका। तो इसका हम ये बोल सकते हैं कि जो ये एक इको फ्रेंडली है और वर्ल्ड लेवल पे विदेशों में जो स्पेशली जो यूरोप और अमेरिका, कनाडा जो एक तरह से जो ठंडे प्रदेश ऊपर यूरोप वाले जो ठंडे प्रदेश हैं उन एरिया में जूट का प्रोडक्शन नहीं होता है, क्योंकि इसके लिए हाई टेम्परेचर की ज़रूरत होती है और स्पेशली जो इक्वेटोरियल एरिया है या उपोष्ण कटिबंधीय वाले जो एरिया हैं जहाँ तापमान ज़्यादा रहता है, इसका उत्पादन वहीं पर होता है। तो वहाँ पर यूरोप और अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, वहाँ पर एक तरह से इसकी काफ़ी डिमांड है, क्योंकि ज़्यादातर प्लास्टिक का जो विकल्प है वो जूट से बने हुए जो प्रोडक्ट हैं, जैसे बहुत सारे के जैसे आपको ये दिखा रहे हैं कि जो आजकल जो बैग हैं प्लास्टिक की जगह पर जो जूट के बैग हैं या जो दरी जो बनाते हैं या जो रस्सी जो हम लोग यूज करते हैं, कई बार रस्सी है वो भी जूट की बनाई जाती है, चारपाई भी इसकी बनाई जाती है।
चारपाई भी बनती है।
तो इस तरह से हम लोग एक तरह से इको फ्रेंडली होने के साथ साथ ये जल्दी से डिकम्पोज हो जाता है, इसलिए प्लास्टिक के विकल्प के रूप में आजकल जो बहुत से देश हैं वो इसका बड़ी मात्रा में आयात करते हैं। तो इसकी काफ़ी एक तरह से वर्ल्ड लेवल पे काफ़ी डिमांड जो है वो बढ़ी है, स्पेशली यूरोप में। हमारे देश के अलावा जो बांग्लादेश है इसका एक बड़ा प्रोडक्शन वाला एरिया है, तो बांग्लादेश भी एक हमारा एक कंपटीटर है जूट के प्रोडक्शन के मामले में। तो हमारे देश में ये कहाँ कहाँ पर होती है? वेस्ट बंगाल, जैसे मैंने बताया कि वेस्ट बंगाल है, बिहार है, असम है, उड़ीसा है या मेघालय जो है, वहाँ पर इसका जूट का उत्पादन किया जाता है। इससे बहुत सारी गन्नी बैग्स हैं, मैट्स हैं, रोप्स, यार्न, कारपेट, ये सारी चीज़ें इसके द्वारा इसमें बनाई जाती हैं। तो ये है जूट का। अब इसके बाद जो है हम लोग जो देखने वाले हैं जूट के, जैसे जूट का मैंने आपको बताया कि इसका उज्जवल भविष्य है, बहुत सारी चीज़ों के इको फ्रेंडली के रूप में बहुत वर्ल्ड लेवल पे जो प्लास्टिक की जगह पर जैसे पॉली बैग है, बहुत से छोटे बैग हैं, वो इसके द्वारा बनाए जाते हैं।
जी।
तो वर्ल्ड लेवल पे काफ़ी डिमांड बढ़ने से हमारे देश में इसका प्रोडक्शन काफ़ी बढ़ा है और बहुत सारी हम लोगों को जो विदेशी जो एक तरह से फॉरेन का जो हम एक्सपोर्ट करके जो हमको इनकम जो है वो जूट से होने लगी है।
जी।
तो इसका जो भविष्य बहुत उज्जवल है और बड़े लेवल पे हमारे यहाँ पर उत्पादन इसका किया जा रहा है।
जी। जी, तो आपने यहाँ पे बहुत अच्छी जो है डॉक्टर बीरबल, आपने बहुत अच्छी जानकारी यहाँ पर अभी जो हमारे टेंथ क्लास के बच्चे इस वक्त देख रहे हैं, आपने बताया कि कौन-कौन से हमारे नॉन फूड क्रॉप्स हैं, किस तरीके की उनकी मिट्टी होनी चाहिए, कैसा एटमॉस्फेयर होना चाहिए जब हम उनकी खेती करें। साथ ही आपने ये भी बताया कि उनका क्या-क्या महत्व है, उनका किस तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है और कैसे हम खेती किसानी के क्षेत्र को जो है वो बढ़ावा दे सकते हैं आगे। लेकिन जब हम बात करते हैं डॉक्टर बीरबल ट्रेनिंग्स के बारे में या फिर खेती के क्षेत्र में कैसे बढ़े, तो किसी तरीके की क्या कोई टेक्नोलॉजिकल या कोई इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स जो हैं वो लाए गए हैं, या किसी तरीके की किसानों के लिए कोई ऐसी मददगार चीज़ें जो हैं वो कृषि के क्षेत्र में आगे लेकर आई गई हैं जिससे कि उनका उत्पादन तो बढ़े, उनकी आय भी बढ़े, लेकिन साथ-साथ जो हमारा युवा है जो अब आगे Agriculture की फील्ड में आना चाहता है वो किस तरीके से इसमें आगे बढ़ सकता है?
जी। देखिए, टेक हमारे देश में स्वतंत्रता के बाद, स्वतंत्रता के समय हमारे देश में बहुत ज़्यादा Agriculture के फील्ड में बहुत ज़्यादा इंस्टीट्यूशनल कोई इंस्टीट्यूट भी नहीं था या और टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट भी बहुत कम था हमारे यहाँ। तो स्पेशली हमारे जो स्पेशली खाने का जो अनाज है वो भी हम विदेशों से आयात पे निर्भर थे। तो धीरे धीरे करके हम लोगों का एक तरह से हमारे देश में स्वतंत्रता के बाद में काफ़ी जो स्पेशली जो ग्रीन रिवोल्यूशन सिक्सटी से जो सेवेंटी का जो डिकेट है, जो दशक साठ से सत्तर का जो दशक है, उसमें हमारी कृषि के अंदर बहुत सारे की जो है टेक्नोलॉजिकल और इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स हुए। अलग अलग तरीके से तो हम लोग इसमें देखने वाले हैं कि पहले टेक्नोलॉजिकल और इंस्टीट्यूशनल दोनों ही हम देख लें कि कैसे कैसे हमारे किसानों को किस तरह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से कौन-कौन से एक तरह से इंस्टीट्यूशनल और टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट मिला है। तो यहाँ पर देखिए हमारे देश में जो 60 परसेंट जो पॉपुलेशन है उसकी मेन जो बेसिक जो है वो Agriculture है। और इसके लिए अगर हम बहुत सारे अगर टेक्नोलॉजिकल और इंस्टीट्यूशनल अगर सपोर्ट नहीं करेंगे तो हमारे देश में न केवल इतनी बड़ी पॉपुलेशन के लिए अनाज का उत्पादन है वो नहीं हो पाएगा, साथ ही किसानों की जो आय है वो भी एक तरह से इतना नहीं हो पाएगी। तो क्या-क्या हम लोग किया है इस संबंध में, तो एक ये भी आपकी क्लास टेन में जो है कुछ इंस्टीट्यूशनल और टेक्नोलॉजिकल जो रिफॉर्म्स हैं उनका डिस्कशन यहाँ किया गया है। तो पहला देखिए यहाँ पर हमारे जो फर्स्ट फाइव ईयर जो प्लान था, फर्स्ट फाइव ईयर जो प्लान था उसमें स्पेशली जो है इन चीज़ों पर ध्यान दिया गया, टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म जो है, लैंड रिफॉर्म्स हैं, उनके ऊपर ध्यान दिया गया और किस किसानों को बहुत सारी की एक तरह से इसका सपोर्ट दिया गया। साठ से सत्तर का जो दशक है वहाँ पर एक तरह से जो ग्रीन रिवोल्यूशन, हरित क्रांति जो आई, उस समय हमारे यहाँ पर बहुत सारी हरित क्रांति कैसे आई। दूसरा जो वाइट रिवोल्यूशन है जिसको हम लोग ऑपरेशन फ्लड बोलते हैं, वो यहाँ पर साठ से सत्तर के जो दशक है उसमें यहाँ पर वो उसका बड़े लेवल पे जो उत्पादन हुआ है। तो ये जो ग्रीन रिवोल्यूशन है उसमें डिफरेंट टाइप के जैसे फर्टिलाइजर्स हैं या जो भूमि सुधार से संबंधित जो सरकार ने कदम उठाए हैं उनका यहाँ पर एक तरह से हम लोग बताना चाहेंगे कि कौन-कौन से जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर की गई हैं। तो देखिए पहला है कि यहाँ पर स्पेशली जो पहली जो चीज़ आती है किसानों के लिए, जो भूमि सुधार के कई कानून बनाए गए देश के अंदर, और चकबंदी उसमें से एक इम्पोर्टेंट है। चकबंदी क्या है कि चकबंदी बहुत से तरह कि हमारे देश में जैसे एक पिता होता है, उसके दो तीन बच्चे रहते हैं, तो वो जो लैंड है उसके बहुत सारे टुकड़े हैं वो उसमें डिवाइड हो जाती है। तो छोटे छोटे ऐसे पीढ़ी दर पीढ़ी जो है बहुत छोटे छोटे टुकड़े हो जाते हैं, तो उनमें एक तरह से छोटे से टुकड़े में Agriculture करना बहुत थोड़ा मुश्किल होता है। तो बहुत सारे लोगों को एक उसका अलग अलग टुकड़े अलग अलग जगह पे हैं, तो उनको एक जगह करने की जो स्कीम है वो गवर्नमेंट ने अप्लाई की, जिसको हम चकबंदी बोलते हैं। तो आपसी सहमति से गवर्नमेंट की द्वारा आपसी सहमति से किसानों को उनका जो भूमि का टुकड़ा है अलग अलग जगह होने से एक जगह करने की जो स्कीम थी वो उसको हम लोग चकबंदी बोलते हैं। तो एक जगह होगा तो उसके अंदर जो वाटर का सोर्स है, उसमें Agriculture के लिए सिंचाई की सुविधा है, वो वहाँ पर जो किसान है वो कर सकता है। लेकिन छोटे से टुकड़े में एक तरह से पाइप ले जाना और दूसरा बीच में दूसरे का खेत है, तो इस तरह का एक बड़ी मुश्किल सी रहती थी। तो चकबंदी का जो है वो कानून यहाँ पर आया है। दूसरा यहाँ पर जो एक तरह से क्रॉप इंश्योरेंस, किसानों को जो गवर्नमेंट ने जो है क्रॉप का इंश्योरेंस जो है वो करना स्टार्ट किया कि क्रॉप है उसका कई बार की साइक्लोन्स आए हैं, फ्लड आ गया या कोई दूसरी किसी कारण से जो है क्रॉप है उसकी तो एक तरह से डिस्ट्रॉय हो गई है, तो उसके लिए सरकार ने क्रॉप इंश्योरेंस स्टार्ट किया और किसानों को एक तरह से फाइनेंशियल सपोर्ट किया है। दूसरा यहाँ पर जो सरकार ने जो है ग्रामीण बैंक्स जो हैं, देश में जो ग्रामीण बैंक्स हैं उनकी स्थापना यहाँ पर गवर्नमेंट ने की ताकि किसानों को जो है थोड़ी कम रेट पे जो है लोन मिल सके। तो यहाँ पर तो उनके बारे में लोन फैसिलिटीज़ है किसानों को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्रोवाइड करवाई है। इसके अलावा जो किसान क्रेडिट कार्ड है उसकी फैसिलिटी आजकल हर बैंक है, स्पेशली जो ग्रामीण बैंक, कोऑपरेटिव बैंक्स हैं वो वो हैं, वो एक तरह से किसानों को इस तरह की जो हेल्प है वो कर रहे हैं और उनके द्वारा किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड इशू किए जा रहे हैं ताकि फसल जो है वो एक तरह से पैदा होने के बाद उसमें जो उसके द्वारा उसका जो ऋण है वो चुकाया जा सके और उसमें जो इंटरेस्ट रेट है उसकी जो ब्याज दर है बहुत ही कम रखी गई है। तो ये एक तरह से सरकार की तरफ से नए जो हैं उनको इंस्टीट्यूशनल और टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड किया है। इसके अलावा पर्सनल जो एक्सीडेंट जो है, पर्सनल एक्सीडेंट अगर किसान है उसका कोई खेत में काम करते हुए किसी हाथ में या कुछ भी उसका अगर कोई इंजरी होती है तो उसके लिए भी सरकार की तरफ से काफ़ी जो है फाइनेंशियल सपोर्ट दिया गया है। इसके अलावा जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो है जो वेदर बुलेटिन है, किसानों के लिए जो वेदर बुलेटिन है, यानी किसानों आने वाले समय में किस तरह का मौसम होने वाला है, बारिश का किस तरह है, मानसून कब आने वाला है या आज पाला पड़ने वाला है या नहीं है, इस तरह की जो ब्रॉडकास्टिंग जो है वो एक तरह से वेदर बुलेटिन जारी किया जाता है, जिसके द्वारा किसान है अपनी फसल को बेहतर उसको बचा सकते हैं। इसके अलावा एमएसपी है, जो एमएसपी है किसानों को एक एक तरह से मैक्सिमम सपोर्ट प्राइस, किसी भी जो क्रॉप है उसका लिए गवर्नमेंट है वो एक सपोर्ट प्राइस डिसाइड करती है और उसके ऊपर किसान है एक तरह से किस क्रॉप का कितना है उसके ऊपर बेच सकता है और गवर्नमेंट उसकी खरीद करती है। तो एक एमएसपी लागू किया गया, किसान कॉल सेंटर बनाए गए जिसमें किसान अपनी एक जो क्रॉप है उसमें कौन सी डिजीज़ है, उसमें एक्सपर्ट उनके जो कृषि से संबंधित समस्याएँ हैं, किसानों को कृषि से संबंधित समस्याओं के लिए किसान कॉल सेंटर जिनके ऊपर वो कॉल कर कर उनसे संबंधित जो जानकारी है वो प्राप्त कर सकता है। इसके अलावा जो ट्रैक्टर हैं या डिफरेंट टाइप के जो फर्टिलाइज़र केमिकल्स जो हैं वो भी यहाँ पर काफ़ी एक तरह से यूज किए गए हैं। तो वह उन चीज़ों से जो देश में है एक तरह से नया ग्रीन जो रिवोल्यूशन है वो आया और एक तरह से किसानों को न केवल इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट मिला बल्कि टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट भी जो है यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद में जो लास्ट में इस आपके चैप्टर में जो आता है भूदान ग्रामदान, यानी कि एक महात्मा गांधी के साथ जो विनोबा भावे हैं उनका काफ़ी घनिष्ठ संबंध रहा और एक तरह से एक विनोबा भावे एक पर एक तरह से जो भूदान आंदोलन है उसे जुड़े रहे हैं और उन्होंने बहुत से जो ज़मींदार हैं उनके पास बड़ी संख्या में जो लैंड थी, बड़ी मात्रा में जो लैंड थी, उनको जो लैंडलेस लोग थे जिनके पास ज़मीन बिल्कुल भी नहीं थी उनके लिए एक तरह से दान दिलवाया है। इसका कई एग्जाम्पल भी यहाँ पर हैं, जैसे रामचंद्र रेड्डी, उन्होंने 80 किसान जिनके पास कोई ज़मीन नहीं थी अब उन्होंने अपनी स्वेच्छा से है उनको दान कर दिया। तो विनोबा भावे इस एक तरह से भूदान आंदोलन से जो जिनके पास ज़मीन नहीं थी, दूसरे जो बिचौलिए थे या बड़े लोग थे, उनको एक तरह से उन लोगों से एक तरह से अपनी इच्छा से बहुत सारे लोगों को भूदान करवाया है। तो उन लोगों को ज़मीन मिल गई जिनको कुछ भी नहीं था। तो इस तरह की जो ये है इसको हम लोग ग्रामोद्यान बोलते हैं। और एक तरह से इस तरह का जो मूवमेंट है उसमें विनोबा भावे ने एक तरह से ब्लडलेस रिवोल्यूशन, जिसको बिना किसी खून बहे इस तरह का ज़मीन को दे देना, वो उसको ब्लडलेस रिवोल्यूशन के नाम से भी हम लोग जानते हैं।
हम्म। जी।
तो ये हमारे देश में ब्लडलेस रिवोल्यूशन के नाम से विनोबा भावे का जो आंदोलन है, भूदान जो आंदोलन है, वो ब्लडलेस रिवोल्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। तो ये भी एक तरह से लैंड रिफॉर्म्स जो हैं उसके अंदर ये भी एक इम्पोर्टेंट है कि बहुत जो लैंडलेस थे उनको ज़मीन मिल गई और वो अपनी ज़मीन के अंदर एक तरह से उत्पादन कर रहे हैं। जी।
जी बिल्कुल। तो आपने आज का जो हमारा जो हमारे दसवीं कक्षा के जो हमारे बच्चे हैं जो इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं या फिर जो टीचर्स हैं, और उन्होंने सबने ये जाना कि किस तरीके से आपने ये चैप्टर जो है वो इतनी आसानी से पढ़ा दिया बच्चों को, और बहुत अच्छी जानकारी जो है वो आप ने आज दी कि कौन कौन से हमारी नॉन फूड क्रॉप्स हैं, किस तरीके से जो है वो बच्चों को ये भी बताया आपने कि कौन कौन से जोग्राफिकल कंडीशंस हैं ऐसे जहाँ पर ये क्रॉप्स हो सकती हैं, किस तरीके का एटमॉस्फेयर है। इसके साथ ही आपने ये भी जानकारी दी कि जो टेक्नोलॉजिकल नई नई चीज़ें आ रही हैं, जो मार्केट में नई मशीनरी आ रही हैं हमारे किसानों के लिए, वो किस तरीके से एडवांस लेवल पर काम कर रही हैं। और इसके साथ ही एक जानकारी यहाँ पर मैं भी जोड़ना चाहूँगी, सॉइल हेल्थ कार्ड की मदद से भी अब जो हमारे किसान हैं वो अपनी मिट्टी की जांच जो है वो आसानी से करवा सकते हैं कृषि विशेषज्ञों से, और ये जान सकते हैं, समझ सकते हैं कि उनकी धरती की जो, उनकी मिट्टी की जो सेहत है वो किस तरह की है।
जी।
तो अगर आप भी कृषि के क्षेत्र में आगे जाना चाहते हैं तो आज का जो हमारा ये पार्ट था, हम उम्मीद करेंगे आपके ज़रूर काम आएगा। डॉक्टर बीरबल, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत अच्छे से हमारे बच्चों को ये आज का लेसन पढ़ाया और तमाम जानकारियाँ दी, आप उसके लिए आपका शुक्रिया।
Thank you.
तो आज जो हमारे क्लास टेन के बच्चे हमारे साथ जुड़े थे और उन्होंने ये जाना कि ये जो Agriculture का Part 3 जो आज यहाँ पर पढ़ाया गया है उसमें कौन-कौन सी ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जिनको आपने ध्यान में रखना है। तो आज के लिए केवल इतना ही, अगली बार फिर आप सभी से होगी मुलाकात। देखते रहिए NCERT का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नमस्कार।